हेलो एवरिवान वेलकम टो माई चैनल देखिए फ्रेंड्स आज मैं आपको टू कलर से बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनाना सिखाऊंगी जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बिल्कुल एकदम से नया डिजाइन है देखिए इसके लिए फ्रेंड्स मैंने यहां पे आठ न रोल बना लिया है तो सबसे पहले हम इसमें फंदे डालेंगे फंदे फ्रेंड्स देखिए मैं बिल्कुल ही आपको सिंपल तरीके के फंदे बताऊंगी बिग्नर्स के लिए बहुती आसानी से यह बन जाएगा जिसने बिल्कुल भी नहीं बनाया है वो भी इस डिजाइन को ऐसे फंदे डालके आसानी से बना लेगा यह देखिए मैंने आपर नोट लगाके इसको अच्छे से पका कर लिया है यह देखिए इतना इसे मैंने इसको लूज रखा है पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सत्रा, अठारा, मैं इसको अठारा फंदेगा बनाऊंगी, अगर आपको बड़ा बनाना है, तो आप बड़ा बना दीजिए, जोड़े के इसाब से आप इसमें फंदे डालेगा, तो देख तो अगसें फंदे डालने के बाद, इस तरिके से जब आप फंदे डालते ही फ्रेंडस तो बहुत ही आप आराम से बनाईएगा, नहीं तो हमारा बीच में ग्ययप आजाएगा, बिलकूल ऐसे फस्ट रोकों आप आराम से बनाईएगा, ओल्ठा ओल्टा बनाती हुए इस पूरी रो जितने भी आपके पास फंदे हो आराम से इसी तरीके से आप बना लेजिए पंदों के बीच में बिल्कुल भी हमारा रेकी गैप नहीं आएगा जिसको बिल्कुल भी फंदे डालने नहीं आते वो भी इस डिजाइन को बहुत ही अच्छे से बना लेगा अपके पास अगर साड़ी हो तो साड़ी की याब प्ति बना लेजिए साड़ी की प्ति लंबी लंबी बनेंगे ये देखे और लास्ट वाले को भी हम ऐसे बना लेंगे ये देखे पलट लेंगे और इस साइड से भी हम इसको ऐसे ही बनाएंगे और यह देखिए इसको मैं इसी के अंदर रोल कर दूँगे ताकि बहुत यह हमारा सफाई के साथ बनके कम्पलीट हो यह देखिए जब भी हम साड़ी और चुनी से बनाते हैं फ्रेंड्स तो हमने इसमें नोट नहीं लगानी पड़ती वो मैं आपको बताऊंगे आगे हम इसमें जवाइंट कैसे लगाएंगे तो देखिए दोनों साइड से हमने इसको उल्टा उल्टा बनाना है यह देखिए यह दूसरी रो है मेरी यह देखिए तो इसमें फ्रेंड्स मैं यह दो रो और उतार लेती हूं इसी तरीके से फिर मैं आपको इसमें आगे का बताऊंगे यह देखिए इसमें मैंने चार रो उतार ली है यह दो मेरी यह लाइन बन गई है यह देखिए अब देखिए हमें क्या करना है अब यहां से मैं इसमें दूसरा कलर लगाऊंगे जो कि मेरे पास है ब्लैक कलर है ध्यान से देखिए इसके मैं दो फंदे ही मैं बनाओंगे और मैं यहीं से वापस मुर जाओंगे ध्यान से देखिए इसको ऐसे उतार लूँगे और इसको मैं बना लूँगे फिर से देखिए फस्ट वाले को ऐसे उतार लेंगे और यह जो हमारी पत्टी है इसको भी फ्रेंड साम है असे लपलेट लेगे यह देखिए दो हमारे पास पहले थे और इस पत्टी को भी आप ऐसे ऐसे रखी वनीष साथ। आगे हम इससे बनाएंगे और मैं दो और इसमें ले लूँगे चार होगे हमारे ये इधान से देखिएगा हर बार आपने इसी तरीके से कली की स्टार्टिंग करनी है आप देखिए अब इस कलर को फ्रेंट्स हम आँदर की तरफ लेके जाएंगे लेकिन ये हमारे चार फन ले रहेंगे आप देखिए मैं आपको बना के दिखाऊंगे तब समझ में आएगा ये देखिए ये जो दो फंदे हैं ये मैं इस कलर से बनाऊंगे स्टार्टिंग के ध्यान से देखिए चार फंदे थे तो दो फंदे मैं इस से बना लूँगे और ये आगे के ये दो फंदे मैं ये बलेक वाले हमारे चार चार फंदे चलेंगे तो मैंने ये बना लिए और दो मैं आगे से ले लूँगे गली में और हम यहीं से वापस मुठ जाएंगे सी दिसाइड से जो जिस कलर का होगा हमने उसी कलर से बनाना है उसको पिछे कर देंगे पिछे से ये आगे ले आएंगे अब देखिए friends यह मेरी पट्टी छोटी हो गई तो जिब दूसरा हम इसमें जॉइंट लगाएंगे तो ऐसे लगाएंगे यह देखिए थोड़ा सा पकड़ के रखिए आप इसको क्योंकि बिल्कुल हमारा यह जॉइंट किनारे पे आया है इस कुरारे वाले को आप सीधा बनाईएगा अब देखिए इस साइड से उतार लेंगे यह फंदे हमारे बढ़ते जाएंगे यह मेरे पास लाइट ब्लू कलर है दो फंदे में इसमें आगे से एड़ कर लूँगे यह फंदे बढ़ते जाएंगे और यह फंदे हमारे चार-चार ही जलेंगे ब्लैक वाले देखिए दो यह हैं दो में हर बार कितरे आगे से एड़ कर लूँगे बहुत सिंपल है बस थोड़ा सा यहां से आप एक बार इसको समझ लेजिएगा आप यह देखिए सीधी साइड से जो जैसा है और पिछे से दूसरी ऐसे लेके आएंगे क्रोस करके यह देखिए यह फंदे हम उल्टे बनाएंगे सिरफ किनारे का फंदा हम पट्टी पिछे करके हम इसको सिधा बना देंगे यहां से फिर चोटी जैसी एक किनारी बनती जाएगे फिर से एक बार देख लिजिए यह हमारे चार हो गए दो हम इसमें और एड कर लेंगे यह देखिए यहां से शुरू में हमने यहां पे चार फन दे लिए चार लेने के बाद फिर दो हमने पीछे से इस कलर के कर लिए और दो black हमारे बचगे दो हमने आगे से ले लिए उसी तरीके से हम चलते हुए आई हैं और ये पीछे हमारे फंदे बढ़ने स्टार्ट हो गई अब दो बचगे दो आगे से एड़ कर लेंगे दो दो फंदे हमने इसमें एड़ करने हैं इस तरीके से हम इस कली को बनाते जाएंगे कली भी हमारी बन जाएगे और हमारा डिजाइन भी डलता जाएगा यह देखिए जितना भी आप इसको बड़ा बनाना चाहो उतना ही आप इसे बड़ा बना सकते हो इसको सिधा बना देंगे ये देखिए एक बार फिर से देखिए फिर मैं इसके लिए को नीचे तक बना के दिखाऊंगे फस्ट वाला उतार लेंगे इसी तरीके से आपने बनाना है आप देखिए दो दो तीन, चार, पांच, और छे, दो आगे से और हम इसमें कन्वर्ट कर देंगे और ये ब्लेक वाले दो हमारे बच्चे हुए हैं और दो हम आगे से और ले लेंगे यह हमारे चार-चार फंदे ही चलेंगे इस कलर के, यह कलर हमारा बढ़ता गठता रहेगा, मुड़ जाएंगे, राइट साइड से जो जैसा वैसा ही बनाएंगे, तो फ्रेंड्स मैं इनको भी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दो फंदे बच जाएंगे, जब तक मैं आपको दिखाऊंगी, यह चार-फंदे और मैं इसी तरीके से दो-दो करके कनवर्ट कर लेती हूँ, फिर मैं आगे का बता हूँ, यह देखिए, यह लास्ट के दो-फंदे बचे हुए हैं, और इस रोको मैंने यहां तक बना लिया है, यह देखिए, ऐसे हमारे डिजाइन की लु कर लेंगे, यह देखिए, रिजाइन हमारा लास्ट तक आ गया है, यह देखिए, राइट साइड से हम इस रोको ऐसे ही बनाएंगे, जो जिस कलर का है, उसी कलर से, यह देखिए, हाफ कली हमारी बन गई है, बेजाइन हमारा नीचे तक चला गया है, यह देखिए, इसी तरीके साथ इसको बनाएंगे, बहुत ही फिनिशिंग के साथ बन के कम्पलीट होगा, इसको आप ऐसे सिधा बनाएंगे, यह देखिए, ऐसे आपकी चोटी सी बनती ज आएगे, यह देखिए, यह हमारे डिजाइन की लुक है, आप देखिए हमी क्या करना है, ध्यान से देखिए, इसमें थोड़ा सा चेंज है, अब तक हम फ्रेंड से, आप समझ लीजिए, उपर से नीचे की तरफ गए थे, अब इस डिजाइन को हम नीचे से उपर की तरफ लेके आएंगे, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, और ये बारा, बारा फंदे में बनाऊंगी, ये दो फंदे, आप देखिए, ये दो फंदे हम उपर की तरफ से, अब तक हम नीचे की तरफ गए थे, अब उपर की तरफ आएंगे, ये देखिए, ये दो फंदे मैंने इसमें कनवर्ट कर दिये, ये दो में न दो फंदे में नीचे के यह छोड़ दूंगी बिना बने और हम यही से पलट लेंगे यह दिखिए ग्लैक कलर के ग्लैक से बना दिये पिछे कर लेंगे पिछे से क्रोस करके आगे लेके आओंगे और यह फंदे हम इसी पिसाइड से कुछ नहीं करना आपने जो जिस कलर का होगा उसी कलर से आपने इसको बनाना है एक बार फिर से देखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कोई भी बनाने में प्रॉब्लम ना आए यह देखिए मुट गया हमारे डेजाइन उपर की तरफ एक बार फिर से देखिए आप देखिए एक दो तीन चार पाच चे साथ आट नुम दस दो फंदे हम फिर से इसमें कनवर्ट कर देंगे इसको हम ऐसे कर लेंगे दूसरी पट्टी लगाऊंगे मैं पट्टी कम हो गई मेरी आप देखिए यह दो मैंने इसमें कनवर्ट कर दिये और दो हम आगे से ले लेंगे और यह देखिए दो फंदे हमने छोड़ दिये इसी तरीके से फ्रेंट्स मैं इसको सिधी साइड से जो रोज ऐसी है मैं वैसी ही बनाऊंगी दो दो फंदे हम उपर की तरफ आएंगे और नीचे दो दो फंदे हम छोड़ देंगे तो मैं इस डिजा हम ब्लैक में कन्वर्ट कर देंगे त्यान से देखिए और तो हम हर बार की तरह आगे से ले लेगे और दो फंदे हम छोड़ देंगे यहीं से वापस मुड़ जाएंगे यह देखिए फ्रेंड्स जैसे हमने डिजाइन की स्टार्टिंग की थी शुरू में वैसे ही हमारे फंदे वापस हो गई है इसको हम सिधा बना देंगे अब जो दो फंदे बच्चे हुए हैं यह वाले इनको भी हम छोड़ देंगे यह देखिए यहीं से वापस मुड़ जाएंगे इसको मैं सिधा बना दूगे यह देखिए बिल्कुल हमारा डिजाइन उपर तक आ गया है जैसे यह है ऐसे हमारे डिजाइन के लोक आई है अब हम यह सारे इफंदे इस कलर से बना लेंगे इसको हम पिछे करेंगे नीचे तक टाइट कर देजे यह देखिए तो तो करके छोड़ रखें हैं जैसे फ्रेंड्स हमने स्टार्टिंग में चार रो बनाई थी ऐसे ही हम यहां पे चार रो बनाएंगे अब हमारी एक कलेवन के कंप्लीट हो गई यह देखिए इसको ऐसे ही उतार लेंगे और यह पूरी रो मैं उपर तक इसी तरीके से उटा उटा बना के इसे में कंप्लीट करूंगे यह देखिए फ्रेंड्स यह हमारी एक लाइन हमारी बन गई है नीचे हमने देखिए दो लाइन बना रखी है तो एक उल्टी तरफ से एक सीधी तरफ से दो रो उतार ली हैं इक ये उल्टी तरफ से उतारूँगी मैं लास्ट तख और फिर मैं इस साइड से भी मैं ये ऐसे ही उल्टा उल्टा बना के सीथी साइड से भी मैं यहां तक ये दो रो उतार लेती हूँ फिर ये एक बार डिजाइन में स्टार्ट करके आपको देऊँगी अगली कली अगली कली के लिए ताकि आपको कोई भी दिकत ना आई तो मैं दो रो उतार लेती हूँ यह देखिए चार रो फ्रेंड्स मैंने इसमें उतार ली हैं और हम यह ओल्टे साइड में हैं तो एक कली हमारी बनके कंप्लीट हो गई बीच में चार रो भी हमने बना लिए अब देखिए अगली कली की स्टार्टिंग आपने कैसे करनी है ध्यान से देखिएगा यह देखिए दोफन देवे ने बना लिए हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे पीछे करेंगे और इसको हम सिदा बना लिए अब फिर से देखिए इसको उतार लेंगे दोफन दे हैं हमारे दो हम आगे से इसमें और ले लेंगे चार फन दे हो गए यहीं से वापस मुड़ जाएंगे स्टार्टिंग भी आपने इसी तरीके से करनी है फस्ट कली की इस सेकंड के लेकि मैं आपको स्टार्टिंग करके दे रही हूं सेम आपने हर बार इसी तरीके से करना है यह देखिए यह हमारे यहाँ पे दो एक बार लिए हमने दो आगे से एड़ कर लिए यह हमारे यहाँ पे चार फन दे जो भी आप बीच में color लगाओ मेरे पास black है तो 4 फंदे मैंने इसमें बना लिये हैं अब देखिए 4 फंदे होने के बाद अब 2 फंदे हमने निचे से इसमें add करने हैं 2 फंदे हम starting के इस color के बना लेगे color हमने लगा लिया इसे इसको था सा खिर दीजिए अब देखिए 2 फंदे हमारे बच गए और 2 हम आगे से add कर लेंगे यह हमारे 4 चर फंदे ही चलेंगे यही से हम मुड़ जाएंगे हर बार हमने 2 तो फंदे add करके यहां तक आना है एक बार फिर से देखिए और फिर नीचे से 2 तो फंदे छोड़ते हुए डिजाइन को उपर की दर्फ लेके आना है बिल्कुल सिंपल डिजाइन है यह देखिए इसको पिछे करेंगे यह राइट साइड से जो जिस कलर का फंदा होगा हम उसी कलर से बनाएंगे यह देखिए इसको आप सिधा बनाओगे तो फ्रेंड्स बहुत सुंदर आपका फिनिशिंग के साथ बनेगा अब देखिए एक बार उट देख लिए दो हो गए हमारे दो हम इसमें आगे से एड़ करते जाएंगे यह ब्लू कलर के फंदे मेरे बढ़ते जाएंगे यह फंदे मेरे ब्लैक वाले चार ही चलेंगे दो बच गए तो मैं यह बना लूँगे और दो हमने आगे से एड़ करने है यह देखिए इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं इस डिजाइन को कम्प्लीट करूँगी बनाऊंगी यह देखिए दूसरी कली की मैंने स्टार्टिंग कर दी है यह एक कली की ऐसी लुक आई है तो मैं इसे बना लेती हूँ कम्प्लीट होने के बाद मैं दिखाऊंगी इसकी फाइनल लुक कैसी आई यह देखिए फ्रेंड्स मैंने बना के इसे कम्प्लीट कर लिया है 6 कली में बनके complete हुआ है और बीच में मैंने किसमे flower लगाया है अगर आपको पूजा का आशन बनाना है तो आप बीच में flower मत लगाए तो friends आपको design कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताइए पसंद आया हो तो please इसे like कर लीजिए चैनल पे नई हो तो subscribe कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नई वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं friends नेक्स्ट वीडियो में नई डिजाइन के साथ Thank you